हेलो दोस्तों iOS 16.4 stable version अब रिलीज हो गया है और इसमें कई नए फीचर और improvements हैं। इस video में हम आपको iOS 16.4 के कुछ खास Features के बारे में बताएंगे, जैसे कि update size, modem firmware, storage, new setup, what's new, storage bug, battery और परफॉर्मेंस एंड बेंचमार्क जैसे चीज़ें कवर करेंगे। साथ में network, wifi और bluetooth को लेकर के बग है या फिर नहीं, ये चीज़ भी जानेंगे। तो सबसे पहले update size की बात करते हैं। इसमें iOS 16.4 update size 217.6 MB का मेरे device पर देखने को मिल रहा है। इससे पहले मैं बीटा आरसी पर था, इस कारण से मुझे 217.6 MB का update size देखने को मिला है। लेकिन अगर आप बीटा पर हैं और आप स्टेबल पर आना चाहते हैं, इसके लिए आपको सिंपल से settings के जनरल पर आना है, उसके बाद सॉफ्टवेयर अपडेट पर टैप करना है। इसके अंदर जब आपका ये यहाँ पर बीटा अपडेट देखने को मिलेगा, इसमें आपको इनेबल पर होगा, लेकिन आपको इसे ऑफ कर देना है। ऑफ कर देंगे तो आपको तुरंत ही ये जो अपडेट है वो देखने को मिल जाएगा। आरसी बिल्ड में बहुत सारे बग थे, जैसे कि मुझे यहाँ पर wifi का इशू हो रहा था, wifi ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो रहा था और यहाँ पर जो है वो शो करता था कि कनेक्टेड है, लेकिन ऊपर से साइन हट जाता था और ये मोबाइल डेटा पर आ जाता था। लेकिन इस अपडेट पर मुझे ऐसा कोई भी इशू अभी फ़िलहाल में देखने को नहीं मिला है। I hope आगे भी ऐसा कोई इशू देखने को ना मिले। साथ में बात करूं इसके अंदर modem firmware की, तो इस अपडेट में modem firmware अपडेट हुआ है, 2.55.00 देखने को मिल रहा है। स्टोरेज भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, जैसा कि आपको पहले देखने को मिल रहा था। अब मैं बात करूं इस अपडेट के नए Features की, तो सबसे पहले आपको यहां पर सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर बीटा अपडेट्स का ये जो नया ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। अगर आप बीटा पर हैं तो आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। ऑन करने पर आपको पब्लिक बीटा available होगा, अगर आप ऑफ कर देते हैं तो आपको स्टेबल के ही अपडेट देखने को मिलेंगे। तो ये सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर एक नया Features दिया गया है। अबाउट के अंदर आपको कवरेज का एक और नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपके device की जो भी वारंटी है वो आप यहीं से चेकआउट कर सकते हैं और आपके पास जो भी Apple की डिवाइसेस हैं उनकी भी वारंटी आपको इसी जगह पर शो करता है। इस अपडेट का build number twenty E two four seven देखने को मिल जाता है। इसके अंदर 21 नए इमोजीज देखने को मिल जाते हैं। Shaking face, pink heart, light blue heart, grey heart, donkey, moose, goose, wing, jellyfish, ink, peapod, ginger, folding hand fan, hare, pink flute, Marrakesh, khanda, wireless, rightward pushing hand, leftward pushing hand, black bird. तो ऐसे कुल मिलाकर 21 आपको ये जो इमोजीज हैं वो देखने को मिल जाते हैं। साथ में इसका जो चेंज लॉग है वो इस पर टैप करके आप रीड भी कर सकते हैं। इसके चेंज लॉग के अंदर आपको नोटिफिकेशन वेब एप्लीकेशन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसे वेबकिट कहते हैं। वेबकिट का यूज आप यहाँ पर कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो एप्लीकेशन आप देख रहे हैं वो मेरा ट्विटर है, और इसी के साथ ये जो दिख रहे हैं आप वेबपुश एप्लीकेशन है, इसके भी नोटिफिकेशन अब आपको देखने को मिल जाते हैं। इस पर सिंपल से आप जो सफारी ब्राउज़र है उसके द्वारा इसको तैयार कर सकते हैं और यहाँ पर केवल आपको अपना जो अकाउंट है वो साइन इन करना होगा। अकाउंट साइन इन करने के साथ में आप इसका जो होम पेज है वो सिंपल से रेडी कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल से इस पर टैप करना है और स्क्रॉल डाउन करना है, ऐड टू होम स्क्रीन कर लेते हैं। उसी तरीके से इस एप्लीकेशन का जो आइकन है वो आप रेडी कर सकते हैं। मैंने जैसा कि इनकम टैक्स वाले पेज का भी यहाँ पर किया हुआ है, तो इसका भी अगर कोई आपका सोशल मीडिया का एप्लीकेशन है उसका भी आप यहाँ पर वेबकिट का यूज कर सकते हैं। इसके अंदर अब आपको फोकस मोड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि आप फोकस मोड करंट कुछ इस तरीके से यहाँ से अगर सेटअप कर लेते हैं तो इसमें अगर आप नोटिफिकेशन अलाउ नहीं करते हैं तो इसके जो नोटिफिकेशन आएंगे वो भी आपको देखने को नहीं मिलेंगे। और अगर नोटिफिकेशन आते हैं, अगर इसको आपने ओके नहीं किया है तो वो नोटिफिकेशन भी आप पा सकते हैं, जैसे कि आप अपने जो पर्टिकुलर एप्लीकेशन के पाते हैं बिल्कुल ही सेम उसी तरीके से। साथ में जब आप कॉल करते हैं किसी भी नंबर पर तो आपको नॉइज़ कैंसिलेशन पहले देखने को मिलता था, Apple की तरफ से वो हटा दिया गया था, लेकिन अब वापस से आ गया है। कुछ इस तरीके से कॉल के दौरान इस पर टैप करेंगे, यहाँ पर वॉइस आइसोलेशन और वाइड स्पेक्ट्रम के नाम से ये Features देखने को मिल जाता है। अगर आप नॉर्मल पर रखते हैं यानी कि स्टैंडर्ड, तो आपकी जो आवाज़ है वो सिंपल से नॉर्मल जाती है। अगर आप वॉइस आइसोलेशन कर देते हैं तो आपकी आवाज़ जो है वो क्लियर जाएगी सामने वाले की तरफ। इसी के साथ वाइड स्पेक्ट्रम पर अगर आप क्लिक कर देते हैं तो इस पर क्लिक करने से आपकी जो नॉइज़ है बहुत ज़्यादातर बढ़ जाती है, आसपास की आवाज़ ज़्यादा जाएगी सामने वाले की ओर और आपकी जो आवाज़ है वो वहाँ पर थोड़ी सी कम जाएगी। मैं कहूँगा यहाँ पर वॉइस आइसोलेशन वाला Features मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगा। बाकी आप बताएं कि कौन सा आपको बेहतर लगता है। ये Features का यूज़ आप डायरेक्ट कॉल करते हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, साथ में अगर आप फेस टाइम कॉल करते हैं उसमें भी कर सकते हैं, और अगर आप व्हाट्सएप के द्वारा कॉल करते हैं, टेलीग्राम के द्वारा करते हैं, इंस्टाग्राम के द्वारा करते हैं या फिर मीट के द्वारा करते हैं, सभी में आप इसका यूज कर सकते हैं। तो ये Features मुझे वाकई कमाल का लगा है। Apple ने जो ये अपडेट दिया है बहुत ही ज़्यादा अच्छा इन्होंने इस Features को तैयार किया है। इसी के साथ वेदर एप्लीकेशन को भी अपडेट दिया गया है। इसके अंदर जो मैप देखने को मिल जाता है इसमें आपको वॉइस ओवर का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। अब अगर आप कोई वीडियो देख रहे होते हैं तो उस दौरान आपकी आंखों पर जो लाइट पड़ रही होती है वो एकदम से काफ़ी ज़्यादा हार्श हो रही होती है, क्योंकि उसमें जो लाइटिंग जिस तरीके से होती है उसी तरीके से देखने को मिल जाती है। लेकिन Apple ने एक नया ऑप्शन रिलीज किया है। आप एक्सेसिबिलिटी पर क्लिक करेंगे, मोशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद डिम फ्लैशिंग लाइट देखने को मिल जाती है। इसे अगर आप इनेबल कर लेते हैं तो आपका जो वीडियो कंटेंट है वो अगर लाइट जो है वो फ्लैश ज़्यादा रिपीट कर रहा है तो उसको ऑटोमेटिक डिम कर देता है। ये Features का यूज यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा एक तरीके से काम करता है। लेकिन आपके जो वीडियो का जो कंटेंट है उसका अगर आप पूरा मज़ा लेना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को आप ऑफ ही रखें तो ज़्यादा बेहतर है। विजुअल लुक वाला जो फीचर है इसका सपोर्ट अब साउथ अफ्रीका के यूजर्स को भी देखने को मिल जाता है। अगर कोई साउथ अफ्रीका से मेरी वीडियो देख रहा है तो वो अब इस Features को चेकआउट कर सकता है और कमेंट में बता सकता है कि ये Features उन्हें देखने को मिल रहा है या नहीं, क्योंकि आपका जो रीजन है वो यहाँ पर साउथ अफ्रीका होगा। उसे आप चाहें तो सेलेक्ट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से यहाँ पर जनरल पर टैप करना है। लैंग्वेज एंड रीजन में जाकर के आप साउथ अफ्रीका अगर सेलेक्ट करेंगे तो आपको जो विजुअल लुक है वो देखने को मिल जाता है। इसी के साथ Apple ने कुछ साइलेंट फीचर भी रिलीज किए हैं, जैसे कि आप अगर settings के अंदर जाते हैं और Siri एंड सर्च पर टैप करते हैं, लैंग्वेज पर टैप करते हैं, इसके अंदर आपको अरेबिक लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। साथ में एक नई लैंग्वेज हेब्रू भी ऐड की है। इसके भी आपको दो वॉइस सैंपल्स देखने को मिल जाते हैं। Siri वॉइस पर टैप करते हैं तो आपको कुछ इस तरीके के दो वॉइस सैंपल देखने को मिल जाते हैं। इमरजेंसी एसओएस के अंदर कॉल क्वालिटी का फीचर देखने को मिल जाता है। अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आपको वार्निंग अलार्म्स, फ्लैशेस और वॉइस ओवर की ऑडियो सब कुछ साइलेंट हो जाता है, जो कि आपको कोई इमरजेंसी सिचुएशन ऐसी है जहां पर आपको किसी तरीके की आवाज़ नहीं चाहिए अपनी तरफ से, तो यहां पर Apple सबको साइलेंट कर देता है। तो ये यहाँ पर कॉल क्वालिटी का फीचर मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा, क्योंकि अगर आप इमरजेंसी कॉल कर रहे हैं उस दौरान आपके device पर किसी भी तरीके की कोई और गतिविधि देखने को नहीं मिलेगी। इसी के साथ आपको battery के अंदर एक नया फीचर देखने को मिल जाता है। Battery हेल्थ एंड चार्जिंग पर अगर आप टैप करते हैं तो क्लीन एनर्जी चार्जिंग, ये Features को अगर आप इनेबल कर देते हैं battery आपकी fast चार्ज होगी और यहाँ पर जो कार्बन है वो फुटप्रिंट बहुत ही कम रिड्यूस करेगी, यानी कि लोअर कार्बन एमिशन इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर provide होती है, जिसके द्वारा आपकी battery हेल्थ भी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो सकती है। ये Features आपको Apple में देखने को मिल सकता है, लेकिन इसे इनेबल करने के लिए आपको कुछ स्टेप फॉलो भी करने होंगे, जिसके लिए आपको सिंपल से अपने device के अंदर जनरल पर टैप करना है, नीचे तरफ लैंग्वेज एंड रीजन पर टैप करना है। रीजन आपको यूएस सेलेक्ट कर लेना है इंडिया से, तब आपको ये Features जो है वो देखने को मिल सकता है। साथ में कीबोर्ड के अंदर आपको तीन नई लैंग्वेजेस देखने को मिल जाती हैं Apple की तरफ से। अगर आप ऐड न्यू कीबोर्ड पर टैप कर देते हैं तो इसके अंदर आपको जो गुजराती लैंग्वेज है वो देखने को मिल जाती है, पंजाबी देखने को मिल जाती है, साथ में उर्दू लैंग्वेज देखने को मिल जाती है, जिसके आप ट्रांसलेशन भी अब कर सकते हैं। ये ट्रांसलेशन जब आप इस तरीके से हिंदी करते हैं, उसी तरीके से आप इन पंजाबी के अगर यूजर्स हैं इनमें से किसी के भी, तो आप ये चीज़ ट्राई कर सकते हैं। तो ये Features मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा कि ये कुछ और चीज़ें लैंग्वेजेस हैं इंडिया के अंदर वो Apple ऐड कर रहा है। इसी के साथ Spotlight फीचर को और भी ज़्यादा इन्हेंस किया गया है। अगर आप कोई चीज़ लिख करके आप सर्च करते हैं तो आप कुछ इस तरीके से सारे कॉन्टैक्ट, settings और सफारी के द्वारा सर्चेस, फ़ोटो सर्चेस, क्रोम के द्वारा सर्चेस और इन एप्लीकेशन के द्वारा सर्चेस सब कुछ आप कर सकते हैं। इसको और भी ज़्यादा इन्हेंस किया गया है। इसी के साथ शॉर्टकट एप्लीकेशन पर अगर आप टैप करते हैं, इसके अंदर कुछ नए और एक्शंस डाले गए हैं Apple की तरफ से, जिनको आप यूज कर सकते हैं। फिलहाल में मैं इस पर कुछ video जो है वो लाने वाला हूं आपको आने वाले समय में। उन शॉर्टकट को आप बना सकते हैं। आप भी कुछ यूजर्स के तौर पर यहाँ पर शॉर्टकट जो है वो अपने द्वारा क्रिएट कर सकते हैं, जो कि आपको और भी ज़्यादा अच्छी मदद कर देते हैं device को यूज करने में। इसी के साथ गीक बेंचमार्क स्कोर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर गीक बेंचमार्क जो मैंने चेकआउट किया है वो निकल कर आया है। सीपीयू की परफॉर्मेंस में मुझे देखने को मिला है कुछ इतना 1699 और 4520। इससे पिछली जो रैंक थी वो पहले थोड़ी सी हायर थी, जिसको मैंने चेकआउट किया था 22 मार्च के आसपास में, और इस बार की रैंक है वो थोड़ी सी डाउन देखने को मिल जाती है। कंप्यूट के अंदर अगर देखें तो बेंचमार्क कुछ इतना देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर थोड़ा सा हायर हुआ है पहले के कंपैरिजन में। साथ में जो Apple म्यूजिक एप्लीकेशन है उसमें भी यहाँ पर थोड़े से और भी ज़्यादा इन्हेंसमेंट यूआई में किए गए हैं। इसी के साथ आपको जो Apple का नया Apple म्यूजिक क्लासिकल ऐप था वो भी रिलीज़ कर दिया है Apple ने, वो भी अब आपको देखने को मिल जाता है। तो ये एप्लीकेशन कुछ इस तरीके के लोगों के साथ में आता है, इसकी ये यूआई देखने को मिल जाती है। इसके ऊपर एक मैं पर्टिकुलर video बना दूंगा, जो video आप चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पर। साथ में इसके अंदर आपको जो स्टोरेज को लेकर के बग है वो देखने को मिल जाता है। अगर आप टैप करते हैं यहाँ पर जनरल पर जाते हैं और आईफोन स्टोरेज पर टैप कर देते हैं, यहाँ पर इस तरीके से जो सर्कल है वो रन कर रहा है और ये थोड़ा सा ज़्यादा समय ले रहा है पहले के कंपैरिजन में, जबकि मेरा आईफोन का स्टोरेज इतना ज़्यादा भरा हुआ नहीं है। तो यहाँ पर कैलकुलेशन टाइम जो है बढ़ गया है Apple की तरफ से। और अगर आप नीचे की तरफ जाते हुए देखें यहाँ पर सिस्टम डेटा तो शो करता है और एकदम से गायब हो जाता है। कभी-कभी ये सर्किल जो है वो यहाँ पर घूमता ही रहता है और शो भी नहीं कर रहा है। तो ऐसे इशू यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। ये जीरो के बी पर शो कर रहा है। हो सकता है कि यहाँ पर battery जो आपको परसेंटेज शो करता है वो भी आने वाले समय में कुछ इसी तरीके से सर्किल पर शो करे या फिर जीरो हेल्थ दिखाए, ऐसा भी हो सकता है Apple से आने वाले समय में। लेकिन मैंने जब आरसी बिल्ड यूज कर रहा था तो उस दौरान मुझे wifi को लेकर के इशू मिल रहा था और network में जो सिम का network है वो भी यहाँ पर थोड़ा बहुत जा आ रहा था। ऐसे इशूज मुझे फील हो रहे थे। लेकिन जब से मैंने स्टेबल बिल्ड को अपने device पर रन किया है तो स्टेबल बिल्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतर काम कर रहा है। तो I hope आप अगर बीटा बिल्ड पर जाते हैं तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती हैं। और अभी जो स्टेबल बिल्ड मैंने इंस्टॉल किया है इसमें मैंने battery हेल्थ को फिलहाल में थोड़ा सा ही चेकआउट किया है। जब मैं device को चार्ज कर रहा हूं तो device काफ़ी ज़्यादा सही चल रहा है, लेकिन जब मैं आरसी बिल्ड पर था तो वहां पर device का पीछे का हिस्सा काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा था, जो कि इस पर मुझे देखने को नहीं मिला है। आने वाले समय में मैं आपको बताऊंगा कि battery हेल्थ कैसी है और मैं और भी इसकी चीज़ें चेक करूंगा। तो आज के लिए इतना ही। ये video काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है। I hope आपको video पसंद आया होगा और मैं मिलता हूं अगली video में। तब तक के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।